bollywood एक ऐसी जगह है जहाँ पे हर साल एक नया सुपर स्टार और एक नई सुपर अभिनेत्री आ जाती है। कईयों की कहानियाँ ज़िंदगी भर अफसाने बन के लोगों के जहन में गुम जाती है। तो कई ऐसे होते हैं जो गुमनामी के अंधेरे में चले जाते हैं। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी ही अभिनेत्री की। इनका नाम है actress उषा उर्फ़ सोनिया साहनी। सोनिया साहनी साठ और सत्तर के दशक की मशहूर अभिनेत्री रही है। इनकी लाइफ काफ़ी उतार चढ़ाव से भरी रही। इनकी पहली फ़िल्म जौहर महमूद इन गोवा साल 1965 में आई थी। इस फ़िल्म में उन्होंने रीटा का किरदार निभाया था। दोस्तों, आप सभी को ऋषि कपूर की फ़िल्म बॉबी तो याद ही होगी। इस फ़िल्म में ऋषि की माँ का रोल भी सोनिया ने ही निभाया था। आप बॉबी फ़िल्म में माँ के कैरेक्टर को देख के कंफ्यूज मत होना। दरअसल सोनिया उस वक्त भी काफ़ी बड़ी actress थी, लेकिन वो सेकंड लीड रोल भी निभा लिया करती थी। सोनिया का असली नाम था उषा सहानी। दोस्तों, सोनिया एक सिख पंजाबी परिवार से ताल्लुक रखती थी, लेकिन बंटवारे के बाद उनके माता पिता ने अपना धर्म बदल के ईसाई अपना लिया, इसीलिए उनको अपना नाम फिल्मी दुनिया में आने के बाद सोनिया करना पड़ा। सोनिया के पिता लाहौर से तथा इनकी माँ पेशावर से थी, लेकिन बंटवारे के बाद इनका पूरा परिवार कश्मीर में बस गया। इनके परिवार में आठ भाई बहन थे और उषा उनमें से सबसे छोटी और सबसे ज़्यादा तेज और चालाक थी। कश्मीर में बसने के बाद उषा वहां के लोकल थिएटर ग्रुप से जुड़ गई। एक बार निर्देशक रूप सोरी एवं I S जौहर कश्मीर में पहुंचे थे। वहां पे उनकी नजर उषा पर पड़ गई। I S जौहर ने उनको मुंबई आने का ऑफर दे दिया। 1965 में पाँच साल के कॉन्ट्रैक्ट करने के साथ ही वे I S जौहर के पास मुंबई जा पहुंची। फिल्मों में उषा के नाम से उनको काफी आपत्ति थी, इसलिए उन्होंने उषा का नाम सोनिया कर दिया। I S जौहर ने अपनी पहली ही फिल्म से सोनिया साहनी से काफी बोल्ड सीन एवं किसिंग सीन करवाए, जिसके चलते वो पहली फिल्म से ही काफी सुपरहिट हो चुकी थी। इस फिल्म में सोनिया एवं उनके साथी हीरो को फूलों के ऊपर निवस्त्र लेटा के कुछ फूल उनके शरीर पर रख दिए गए। ऐसे सीन को देख के सेंसर बोर्ड भी काफी भड़क चुका था। सबसे मुख्य बात थी इस फिल्म का नाम था जौहर। इस फिल्म को बनाने वाले I S जौहर खुद इस फिल्म के हीरो थे। उसके बाद उनकी ही दूसरी फिल्म महमूद इन गोवा में उन्होंने वापस से सोनिया साहनी के साथ में काफी अश्लील सीन किए। अपनी दो फिल्मों से ही उन्होंने माहौल को इतना गर्म कर दिया कि पूरी फिल्म इंडस्ट्री एवं अखबारों द्वारा उन्हें किसिंग गर्ल के नाम से पुकारा जाने लगा। ये वो दौर था जब सोनिया की फिल्मों पर सेंसर बोर्ड की कड़ी नजर रहती थी। उन्होंने अपने समय में देवानंद, किशोर कुमार, महमूद, संजीव कुमार एवं संजीव कपूर जैसे अभिनेताओं के साथ में काम किया। फिल्म बॉबी में उन्होंने मिसेस सुषमा नाथ के रोल में काम किया, जो कि उनकी उम्र से काफी बड़ा था, लेकिन इसके बाद भी वो कई actress के साथ में सेकंड लीड रोल में रही। उनकी मुख्य फिल्मों की बात करें तो रुपट्टा, बंदिश, सस्ता खून महंगा प्यार, कौन हो तुम, साफत, अफसाना, बूढ़ा मिल गया, अंदाज, जंगल में मंगल, जुगनू, चोरनी आदि सोनिया की करीबन साठ से ज़्यादा फ़िल्में हैं। सन 2015 और 17 में आए टीवी सीरियल संतोषी माँ, जिसमें रतन राजपूत मुख्य किरदार में थी। इसमें उन्होंने दादी का किरदार निभाया था। चलिए अब हम आपको बताते हैं सोनिया साहनी की लव स्टोरी के बारे में। उन्होंने अपनी माता पिता की मर्ज़ी के खिलाफ जाके शिव पालिताना नाम के एक व्यक्ति से शादी की। दोस्तों, ये शादी उन्होंने तब की जब वो कैरियर की सबसे ऊंचाई पर थी। उनके पति शिव पालिताना का बॉलीवुड से कोई नाता नहीं था। वो ब्रिटिश राज के दौरान प्रसिद्ध पालिताना रियासत के राजकुमार थे। उनका पूरा नाम शिवेंद्र सिंह गोयल था। इसे अब सूरत या काठियावाड़ के नाम से भी जाना जाता है और ब्रिटिश राज खत्म होने पर उनकी रियासत भी बदल गई। जब सोनिया साहनी ने शिव के साथ में शादी की, वो पहले से ही शादीशुदा थे और रॉयल परिवार से ताल्लुक रखते थे। सोनिया से शादी से पहले उनका एक बच्चा भी था। सोनिया शिव के प्यार में इतनी पागल हो चुकी थी कि सोनिया उनके साथ में लिव इन रिलेशन में रहने चली गई थी। एक डेढ़ साल की लिव इन में रहने के बाद दोनों ने शादी कर ली। शादी के कुछ महीनों बाद ही सोनिया को एक बच्चा भी हो चुका था। तब सोनिया सिर्फ़ एक actress ही नहीं, बल्कि एक राजमाता भी बन चुकी थी। लेकिन बच्चा होने के बाद ही सोनिया ने हमेशा के लिए एक्टिंग को बाय बाय कह दिया। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण 1990 में शिव की हार्ट अटैक से मौत हो गई। पति की मौत के बाद शिव के परिवार वाले उनसे नफरत करने लगे और धीरे धीरे सोनिया ने अपना समय मेंटली चैलेंज यानी कि पागलपन से विक्षिप्त बच्चों के बीच में बिताना चालू कर दिया। दोस्तों, ये थी सोनिया साहनी की कहानी, जहां उन्होंने अपने ज़िंदगी के कई उतार चढ़ाव देख लिए। उन्होंने ये सारी बातें एक मीडिया इंटरव्यू में कही थी और साथ में उन्होंने ये भी कहा था कि पति का जाना किसी शराब से कम नहीं।